नमस्कार दोस्तों, apna pharmazone के एक नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हम एंटीबायोटिक दवाई cefpodoxime के बारे में जानेंगे। जानेंगे यह दवाई किस स्ट्रेंथ में मार्केट में आती है, इसके क्या पॉपुलर ब्रांड है, कौन-कौन सी बीमारियों में यह दी जाती है, इसे कितनी डोज में देना चाहिए, यह कैसे काम करती है, इसके क्या-क्या side-effects हैं। तो बने रहे वीडियो के अंत तक। Cefpodoxime बीटा लैक्टामेज ग्रुप का antibiotic है जो कि 3rd generation cephalosporin antibiotic की क्लास में आता है। यह मार्केट में 50 mg, 100 mg और 200 mg की स्ट्रेंथ में टैबलेट की फॉर्म में आता है, जो कि अनकोटेड और डिस्पर्सिबल टैबलेट भी हो सकती है। वहीं यह 50 mg पर 5 ml और 100 mg पर 5 ml ड्राई सस्पेंशन की फॉर्म में भी मिलता है। Cefpodoxime दवाई का generic name है। यह आपको मार्केट में केमिस्ट शॉप पर ब्रांड्स के रूप में मिलेगी। इसे कुछ पॉपुलर ब्रांड है gudcef, Monocef o, Zidocef, Switch, Doxcef. Brands area और डॉक्टर वाइज चेंज होते रहते हैं। हो सकता है आपके एरिया में या किसी और ब्रांड के नाम से मिलता हो, अगर उसमें cefpodoxime है तो आप उसे ले सकते हैं। अब जानते हैं हम cefpodoxime का इस्तेमाल कहाँ कहाँ कर सकते हैं, यानी यह कौन-कौन सी बीमारियों में दिया जाता है। तो यह बैक्टीरिया के द्वारा हो रहे इन्फेक्शन में बड़ा ही उपयोगी है, स्पेशली respiratory tract infection, यानी हमारे श्वास तंत्रिका के इन्फेक्शन में यह बड़ा अच्छा काम करता है। एग्जाम्पल के तौर पे pneumonia में। pneumonia फेफड़ों का संक्रमण है जिसमें फ्लू जैसे लक्षण दिखाई देते हैं, जैसे बुखार का आना, बलगम वाली खांसी का हो जाना, सांस लेने में कठिनाई का होना। यह bronchitis को भी ठीक करने के लिए दिया जाता है। Bronchitis श्वास नली के सूजन का इन्फेक्शन है। इसको होने के बाद खांसी लगना शुरू हो जाती है, गाढ़ा बलगम आने लग पड़ता है, बुखार जैसा महसूस होने लगता है, गले में खराश और सीने में दिक्कत जैसी कॉम्प्लिकेशंस आ जाती है। यह pharyngitis को ठीक करने में भी दिया जाता है। Pharyngitis यानी हमारे गले के इन्फ्लेमेशन को pharyngitis कहते हैं। गले में खराश का होना जिससे बुखार का आ जाना, लिम्फ नोड्स में सूजन का आ जाना, सर दर्द का होना, कोई भी चीज़ निगलने में कठिनाई होना जैसे लक्षण प्रमुख होते हैं। यह Tonsillitis को ठीक करने में भी दिया जाता है। Tonsillitis यानी हमारे गले के पीछे दो गोली आकार टॉन्सिल्स होते हैं, उनमें इन्फ्लेमेशन हो जाने से यानी सूजन हो जाने को Tonsillitis कहा जाता है, उसमें भी यह दिया जाता है। यह Sinusitis में भी दिया जाता है, यानी हमारे नाक के पास खाली स्पेस होती है जिसे साइनस कहते हैं, उसमें सूजन हो जाती है, जिसकी वजह से चेहरे में दर्द होने लगना, नाक बंद होना जैसे कुछ लक्षण आ जाते हैं, उसमें भी यह दिया जाता है।
यह Ottitis media यानी कान के इन्फेक्शन में भी दिया जाता है। कान के अंदर पस बन रही हो, बहरा हो कान, कान में फोड़ा हो गया हो, ऐसी स्थिति में भी डॉक्टर इसे देने की सलाह देता है। यह Uncomplicated gonorrhea में भी दिया जाता है। gonorrhea एक सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ है जो मेल और फीमेल दोनों में हो जाता है। इसे Uncomplicated स्किन और सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन में भी दिया जाता है, यानी अगर जल जाने से घाव हो जाए उसे ठीक करने में भी दिया जाता है, या सेलुसाइटिस में भी दिया जाता है। इसे हम Uncomplicated यूटीआई में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी urinary tract infection, मूत्राशय मार्ग का इन्फेक्शन, जिसमें पेशाब करने में जलन होना, पस का आना, इरिटेशन होना, बुखार का आ जाना, ऐसी कॉम्प्लिकेशन को भी ठीक करने में डॉक्टर इसका इस्तेमाल करता है। डॉक्टर अपनी समझदारी से इसे और भी बहुत सारी बीमारियों में इस्तेमाल करता है। अब बात करें इसके स्पेशल प्रिकॉशंस की, तो ऐसे पेशेंट्स जो सिफेलोस्पोरिन ग्रुप से एलर्जिक हो उन्हें यह एंटीबायोटिक नहीं देना चाहिए। ऐसे पेशेंट जिन्हें रीनल इम्पेयरमेंट की प्रॉब्लम हो, यानी किडनियों में इन्फेक्शन हो, उन्हें भी यह दवाई नहीं देनी चाहिए। अब बात करते हैं इसके डोजेस की, तो यह बच्चों में पाँच महीने से लेकर बारह साल तक के बच्चे को पाँच milligram per KG twice a day दिन में दो बार दी जाती है। इसकी मैक्सिमम डोज हम 200 मिलीग्राम तक एक दिन में बच्चे को दे सकते हैं। वहीं यह दवाई अडल्ट में 200 milligram twice a day after meal दी जाती है, यानी 200 मिलीग्राम हम सुबह और 200 मिलीग्राम शाम को दे सकते हैं। अब जान लेते हैं कुछ इसके side-effects के बारे में। तो इसे लेने से डायरिया हो सकता है, नौसिया हो सकता है, वॉमिटिंग की फीलिंग हो सकती है, एब्डोमिनल पेन हो सकता है, कोलाइटिस की समस्या हो सकती है और हल्का हल्का सर दर्द रह सकता है। यह थी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी cefpodoxime antibiotic के बारे में। उम्मीद करते हैं आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक गुड बाय।